आज हम आपके साथ बहुत ही आसान और यूनिक रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जिसे हमने सिर्फ तीन चीज़ों से ही बनाया है। इसी के साथ हम एक मज़ेदार सी चटनी भी बनाने वाले हैं। तो यदि आप रोज़ रोज़ समोसा, कचौरी या आलू बड़े खाकर बोर हो गए हैं तो एक बार इस रेसिपी को भी ट्राई कीजिए और हल्की फुल्की भूख होने पर गर्मा गर्म ही इसे चाय के साथ इंजॉय कीजिए। तो फिर चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। आज के इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर पांच Medium size के प्याज लिए हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने पांचों ही प्याज की साइज़ लगभग एक समान ली है और इनको पहले से ही छील कर रख लिया था, क्योंकि हमें इनकी स्लाइस कट करनी है। तो सारे ही प्याज की स्लाइस हम इस तरीके से कट कर लेंगे। कट करते समय आप ध्यान रखिए कि इन्हें बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखें, बस इनकी लेयर नहीं निकलनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। और ये देखिए सारे ही प्याज को हमने कट करके रख लिया है। प्याज को कट करते टाइम साइड के जो छोटे हिस्से हैं इन्हें भी हम बाद में इस्तेमाल करने वाले हैं। तो चलिए इन्हें अब साइड में रख देते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर एक बाउल में दो Medium size के उबले हुए आलू लिए हैं। पहले हम आलूओं को मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इनमें कोई भी बड़ा टुकड़ा नहीं रहे। देखिए इस तरीके से हमने दोनों ही आलू को मैश कर लिया है। इसके बाद जो हमने प्याज रखे थे एक्स्ट्रा उन्हें बिल्कुल बारीक कट कर लिया था, वो इनमें डाल देंगे। इसी के साथ एक हरी मिर्ची ली है बारीक कट की हुई, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच हम इसमें सौंफ भी डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच ही हम इसमें साबुत धनिया भी डाल रहे हैं। धनिया को हाथ से थोड़ा सा क्रश करते हुए डालेंगे ताकि इसकी खुशबू ज़्यादा अच्छी आएगी। इसी के साथ बारीक कट किया हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं। नमक डाल देंगे हम इसमें स्वाद अनुसार और लगभग दो से तीन चुटकी हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। यदि आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच ही हमने इसमें धनिया पाउडर भी डाला है। खटाई के लिए मैं इसमें नींबू का रस या अमचूर पाउडर नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि आज हम स्पेशल चटनी बनाने वाले हैं। इसी से आपका नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए मसाला बनकर तैयार है, इसे भी रख देते हैं हम साइड में। और इसके बाद फिर से एक बाउल लेंगे और इसमें 1 कप बेसन डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल रहे हैं। एक से दो चुटकी हल्दी पाउडर डाल देंगे अच्छे कलर के लिए। आधी छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल रहे हैं और आधी छोटी चम्मच ही हमने इसमें अजवाइन भी लिया है। दो चुटकी हमने इसमें हींग भी डाली है। हींग डालने से टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही आसानी से ये पच भी जाता है। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके अब हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमें घोल बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, हल्का सा हम इसे गाढ़ा ही रखेंगे। यदि ज़रूरत लगेगी तो बाद में हम इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएंगे। तो यहाँ पर देखिए बेसन को अच्छे से फेंटते हुए हमने गाढ़ा घोल तैयार कर लिया है। अब हम इसे भी रख देते हैं साइड में।
और जल्दी से मज़ेदार सी चटनी बना लेते हैं। तो आज की हम चटनी बनाने वाले हैं इमली से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने तीन कच्ची इमली ली है। कच्ची इमली की ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस समय सब्जी मंडी में आपको आसानी से कच्ची इमली मिल जाएगी। वैसे तो देसी तरीके से इस चटनी को पत्थर पर कूट कर बनाया जाता है, लेकिन आज हम इसे मिक्सी में पीस कर बनाएँगे। इमली को अच्छे से धो लेने के बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे और इसमें जो रेशे हैं इन्हें भी निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें चार छोटी साइज़ की हरी मिर्ची डाल देंगे। यहाँ पर मैं चटनी का कलर बिल्कुल ग्रीन रखने वाली हूँ, इसलिए सिर्फ हरी मिर्ची डाल रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच जीरा, थोड़ा सा हमने धनिया लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून मूंगफली के दाने लिए हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसी के साथ एक छोटी चम्मच हम इसमें चीनी भी डाल रहे हैं ताकि चटनी का टेस्ट खट्टा मीठा लगेगा। और थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे ताकि चटनी आसानी से पीस सके। और ये देखिए कितनी मज़ेदार हमारी ये चटनी बनकर तैयार हो गई है। चटनी काफ़ी गाढ़ी है, इसलिए इसे एडजस्ट करने के लिए मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी डाल करके इसे अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए ये इमली की खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे प्याज, जो कि हमने पहले से कट करके रखे हुए थे, और इस पर लगा देंगे हम ये चटपटी इमली की चटनी। प्याज के ऊपर चटनी को हमें अच्छे से फैला लेना है। और इसके बाद हमने जो आलू की स्टफिंग बनाकर तैयार कर रखी थी वो एक से दो छोटे चम्मच इस चटनी के ऊपर डाल देंगे और इसे अच्छे से प्रेस करते हुए फैला लेंगे। इस तरीके से देखिए हमने प्याज की एक स्लाइस तैयार कर ली है। आप चाहें तो चटनी की बजाय यहाँ पर सॉस लगाकर भी इसे तैयार कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इन्हें बिना सॉस या बिना चटनी के भी बना सकते हैं। जैसा भी आप पसंद करें उस तरीके से इस नाश्ते को आप बनाकर तैयार कर लीजिए। लेकिन आज के इस नाश्ते को मैं इस इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ ही बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज की कुछ स्लाइस हमने आलू की स्टफिंग के साथ में तैयार कर ली है। इस तरफ 10 मिनट में बेसन का घोल भी अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसमें दो छोटी चम्मच Oil भी डाल देंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट लगेगा। Oil डालने के बाद घोल को हमने एक बार फिर से अच्छे से फेंट लिया है और यहाँ पर मुझे घोल थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें दो से तीन छोटी चम्मच पानी और मिला लूँगी। और देखिए इस तरीके से घोल बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच Chilli Flakes और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दूंगी। हमने घोल में दो चम्मच Oil डाला है, इसलिए हमें इसमें बेकिंग सोडा डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बेकिंग सोडा डालने से आपके पकौड़े क्रिस्पी तो हो जाते हैं लेकिन ये बहुत ज़्यादा ऑयली होते हैं। लेकिन आप यदि Oil डालेंगे तो आपके पकौड़े बिल्कुल भी ऑयली नहीं होंगे। लीजिए, पकोड़े के लिए घोल भी अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। अब एक एक स्लाइस प्याज के उठाएँगे और घोल में डिप करके तुरंत ही इसे निकाल लेंगे। बस आलू और प्याज घोल में अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। इस तरफ Oil भी हल्का सा गर्म हो चुका है, तो चलिए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। बस इस तरीके से एक एक स्लाइस घोल में डिप करनी है और तुरंत इन्हें निकाल करके Oil में छोड़ देना है। इन्हें फ्राई करते समय आप गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिए और मीडियम फ्लेम पर दोनों ही तरफ से उलट पुलट करके अच्छे से क्रिस्पी होने तक इन्हें फ्राई कर लीजिए। यदि आप इन्हें लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो आपके पकोड़े बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएँगे, इसलिए इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिए कि पकोड़े हमेशा आप हाई या मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कीजिए। लगभग तीन से चार मिनट लगे हैं पकौड़ों को उलट पुलट करके फ्राई करते हुए और आप देखिए कितना बढ़िया इनका कलर आ गया है और बहुत अच्छे से क्रिस्पी भी हो चुके हैं। इनके कलर से आपको समझ में आ रहा होगा कि पकोड़े हमारे कितने क्रिस्पी और कितने टेस्टी बने होंगे। आप चाहें तो इन्हें Pyaz ke pakode कह सकते हैं या फिर आप इन्हें आलू बड़ा भी कह सकते हैं। तो नाम आप कोई भी दो, टेस्ट आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा। इसी तरीके से बाकी सारे ही पकौड़ों को हम फ्राई कर लेंगे। वैसे तो आपने आलू और Pyaz ke pakode कई तरीके से बनाकर खाए होंगे और कई तरह की चटनी भी बनाकर खाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ Pyaz ke pakode ज़रूर से बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करेंगे। तो यदि आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इसी तरीके से मुझे सपोर्ट करते रहिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।